यहीं से रूपा जी बात करें अगर सरसों की, तो सरसों को लेकर काफ़ी सारे दर्शक हैं जो जुड़े हुए हैं, जिनका सवाल लगातार सरसों को लेकर आ रहा है। सबका यही सवाल है रूपा जी कि क्या सरसों में पहली वाली तेजी देखने को मिल सकती है? रूपा जी, हमने एक चीज़ देखी है कि जैसे देश में इतना सरसों का स्टॉक था नहीं, और जो भी था ओमिक्रॉन की वजह से किसानों ने उसकी बिकवाली कर दी है और वो भी धीरे-धीरे अब कंज्यूम होता नज़र आ रहा है। अब अभी देख रहे हैं कि मार्च 2022 में सरसों की नई आवकें आएंगी, तो ये जो बचे कुचे महीने हैं, क्या इस दौरान कुछ तेजी बनती नज़र आ सकती है? क्या सरसों की किल्लत महसूस होने के चलते क्या सरसों की कीमतों में अभी भी तेजी बनती नज़र आ सकती है क्या? या फिर जो सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि आगे चुनाव है उसके मद्देनज़र कीमतों में गिरावट आती रहेगी?
देखिए फिलहाल बहुत अ, देखिए अभी, अ, अ, अभी सरसों के अंदर नई अराइवल के बाद थोड़ा बहुत प्रेशर जो है वो जनरेट होता हुआ दिखाई दे सकता है और सभी एडिबल oil पैक के ऊपर एक दबाव बनता हुआ दिखाई दे सकता है।
हम्म।
लेकिन अभी फिलहाल के लिए छुटपुट खरीदारी बनी रह सकती है और आगे चलकर, अ, गिरावट की उम्मीद है कि गिरावट बन सकती है। तो अभी थोड़ा बहुत भी अगर बाउंस बैक आता है तो मेरे हिसाब से सरसों में अगर तेजी बनती है तो वहां पर माल निकालने की ही कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि राजस्थान और हरियाणा की मंडियों में हमने देखे हैं कि सरसों के भाव फिलहाल गिरते हुए दिखाई दिए हैं और जो नवंबर में, अ, जो काफी तेजी थी और अब, अ, भाव में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है और, अ, मुझे लगता है कि आगे चलकर ये गिरावट गहरा सकती है। तो अभी, अ, सरसों के अंदर जो भी बाउंस बैक मिले वहां पर एग्जिट करने में ही समझदारी होगी, क्योंकि अराइवल प्रेशर के चलते कीमतों पर दबाव बन सकता है।
हम्म। जी, तो यानी कि अभी जो चुनाव भी आने वाले हैं उसकी वजह से भी सरकार की पूरी पूरी कोशिश है कि आम जनता को महंगाई का सामना ना करना पड़े। और हमने देखा भी है कि जो बड़ी-बड़ी खाद्य तेल की कंपनीज हैं उन्होंने भी अपने खाद्य तेल के जो दाम है वो लगभग 15 से 20 फीसदी कम भी कर दिए हैं, क्योंकि आगे चुनाव आने वाले हैं, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं कि खाद्य तेल की कीमतों में अभी एक हल्की नरमी देखने को मिली है। उसका असर मंडियों पर भी ज़रूर पड़ता नजर आ सकता है। तो ऐसे में रूपा जी की तरफ से किसानों को यही सलाह रहेगी कि जो भी आपको ऊपरी स्तर मिल रहा है सरसों का, वो उस पर अपनी सरसों निकाल दें, क्योंकि आगे सरसों की बम्पर आवकें रहेगी, क्योंकि इस बार सरसों की बुआई का रकबा भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है और उत्पादन भी काफ़ी अच्छा बताया जा रहा है पिछले साल के मुकाबले। तो ओवरऑल जो सरसों की आवकें आएंगी तो ज़्यादा ही आएंगी, अराइवल प्रेशर एकदम से बढ़ता नज़र आएगा मंडियों पर सरसों का, जिसकी वजह से सरसों की जो कीमतें हैं वो आगे जाके कहीं ना कहीं हल्की फुल्की गिरती नज़र आ सकती हैं। ये जो 9 से दस हज़ार वाली जो रेंज थी इसमें गिरावट देखने को मिल सकती है। हो सकता है कि 6000, 7000 यहाँ तक भी सरसों जाए, या फिर हो सकता है उससे थोड़ी नीचे भी जाए। हालांकि MSP से ऊपर ही बनी रहेगी सरसों, लेकिन 9-10 हज़ार वाली जो तेजी है हो सकता है वो कहीं ना कहीं खोती नजर आए। तो इसलिए रूपा जी की तरफ से यही सलाह है, जो ऊपरी स्तर मिल रहा है आपको सरसों का, उस पर अपनी सरसों निकाल दे।